नमस्कार साथियों, मैं हूं अनूप मिश्रा। आज हम सभी लोग बात करने वाले हैं अपने चैनल्स पे कि पसीने को लेके बहुत सारी क्वेरीज हमारे पास आई हुई है। तो जो पसीने का एक सेशन है वो मैंने अलग अपनी डायरी में नोट कर रखा है और अभी किस किस तरीके के पसीने ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बींग्स के अंदर देखने को मिलते हैं, ये सभी हम सीरियल वाइज इस प्रश्न को पढ़ेंगे और आपको इसका उत्तर देंगे कि किस तरीके से आपके अंदर अगर पसीना अधिक बनता है या पसीने में दाग रहता है या फिर पसीने से स्मेल बहुत ज़्यादा आती है, तो इन सभी सेशन में वो प्रश्न पूछे गए हैं और इसका homeopathic उपचार क्या है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए फटाफट आज शुरू कर लेते हैं अपना सेशन। और सर्वप्रथम मैं सारे क्वेश्चंस को पढ़ने जा रहा हूं और क्वेश्चन के साथ साथ मैं उसका उत्तर भी आपको साथ में ही देता रहूंगा। तो सबसे पहला प्रश्न है कि अत्यधिक चिपचिपा पसीना मुझे होता है और गर्मी बर्दाश्त नहीं होती है, इसके लिए मैं कौन सी दवा लूँ? तो इसके लिए आपको मर्कशॉल 200 पावर में लेनी है। ये बहुत ही बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन है। इसको पाँच बूंद सुबह शाम दो बार लेने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न हमारे साथ है कि स्थान विशेष पर पसीना होता है, जैसे कि कुछ लोग का एक अपना एरिया होता है कि कुछ लोगों को सिर्फ यहीं यहीं पे पसीना होगा या कुछ लोग को सिर्फ चेस्ट एरिया में ही सबसे ज़्यादा पसीना होगा। तो इस दौरान वो प्रश्न पूछ रहे हैं कि स्थान विशेष पर अगर मुझे पसीना होता है तो मैं क्या करूं? तो उसके लिए कलकेरिया कार्ब 200 पावर में आपको लेनी है। इसको पाँच बूंद सुबह शाम आप लीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अगला प्रश्न हमारे साथ पूछा जा रहा है कि खूनी पसीना आता है तो उसमें मैं क्या करूं? कभी-कभी होता है कि ब्लड की तरह जो है कुछ पसीने बॉडी में देखने को मिलते हैं, वो एक रेयर कंडीशंस होती है। अगर पेशेंट को स्किन कैंसर या फिर ब्लड कैंसर या फिर इस तरीके से कोई कैंसर डिजीज कॉज है तो उसमें पसीना जो निकलता है वो हल्का सा रेडिश होता है, जिसे हम खून का पसीना बोलते हैं। तो आपने पूछा है कि इसके लिए मैं क्या करूं, तो आप क्रोटलेस 200 पावर में आपको लेना है। ये बहुत ही बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन है खूनी पसीना यदि आपको आता है। अत्यधिक पसीना आना, ये क्या कारण होता है? अत्यधिक पसीना आने का कारण बहुत ज़्यादा होता है और अत्यधिक पसीना आने के दो तीन बेसिक कारण होते हैं दोस्तों। सर्वप्रथम यदि आप अपने खाने पीने की डाइट को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं या फिर आप ऐसी चीज़ों को इंटेक करते हैं जो इसमें ऑयल कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होता है, या फिर अगर आप नशा करते हैं तब उनमें गर्म पसीना यानी बॉडी के अंदर जो पसीना होगा उसमें उसको गर्मी ज़्यादा लगेगी। तो आप ये पूछ रहे हैं कि सर मुझे बहुत ही ज़्यादा गर्म पसीना आता है तो इसके लिए मैं क्या लूँ? तो उसमें होता क्या है कि यदि आप नशा करते हैं, नशा करने के दौरान अगर आपको जो है पसीना आ रहा है तो ओपियम 200 पावर में लेनी है। अगर आप नशा नहीं करते हैं, सब कुछ नॉर्मल रहता है, तो इसके साथ साथ आपको ओपियम के साथ मैंने बताया और कैमोमिल्ला और लैकेसिस 200 पावर में ये दोनों मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं, पाँच बूंद सुबह पाँच बूंद शाम, ठीक है। अक्सर बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया और अक्सर मैं भी नोटिस करता हूँ कुछ पेशेंट्स के अंदर, वो ये कि मीठा पसीना आना। किसी को पसीना होता है तो उस पर मक्खियाँ आकर बैठ जाती हैं या फिर उनके कपड़े को अगर वो कहीं उतार देते हैं तो उस पर मक्खियाँ जाके चिपक जाती हैं। तब उसमें जो है किस तरीके की कंडीशंस होती है अगर किसी को मीठा पसीना होता है तो उसमें मुझे क्या करना चाहिए? तो मीठा पसीना आने पर आपको क्लेडियम थर्टी पावर में लेनी चाहिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगला हमारे साथ प्रश्न जुड़ रहा है कि सर अत्याधिक बदबूदार पसीना मुझे आता है, इसके लिए मैं क्या करूँ? तो इसके लिए आपको साइलेसिया 200 पावर में लेनी है दोस्त, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और साइलेसिया के साथ साथ इसमें क्लेडियम भी बहुत अच्छा रोल करता है, लेकिन अगर इसमें कुछ सस्पेंस बनता है तो आप नज़दीकी homeopathic doctor से मिलके ही अत्याधिक बदबूदार पसीने के लिए आप डॉक्टर से मिलके ही करिए, क्योंकि थोड़ा सा बॉडी में सल्फर की डायग्नोसिस भी ज़रूरी होती है। इस वजह से हो सकता है कि सल्फर का बॉडी में उतार या चढ़ाव की वजह से आपको प्रॉब्लम हो, तो इसलिए आप डॉक्टर से मिलके ही इस दवा का प्रयोग करें। पसीने से कपड़े पीले हो जाते हैं सर, इसमें मैं कौन सी दवाएं लूँ? तो पसीने से कपड़े पीले हो जाना या, यानी कि बॉडी में जो बाइल डक्ट पिगमेंटेशन है वो आपकी बॉडी में सही से नहीं होता, यानी जो पित्त है वो पित्त बॉडी से अनियंत्रित होता है और ब्लड में मिलके ब्लड के साथ साथ वो सोरा की जो सोरा अपर लेयर स्किन होती है और इनर लेयर, इनर लेयर की स्किन से इसका रिएक्शन होता है, जिसकी वजह से जो स्वेटिंग यानी जो पसीना आता है उसमें आपको प्रॉब्लम होती है। तो आप लोग डाइजेशन में कौन सी मेडिसिन सजेस्ट करते हैं? मर्कसॉल 200। तो सेम इसमें भी आपको मर्कसॉल 200 सजेस्ट करना है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा जिसके कपड़े पीले हो जाते हैं पसीने से, तो ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अगला प्रश्न आ रहा है कि ठंडा पसीना मुझे आता है, जब मुझे पसीना होता है तो मुझे ठंडी लगती है, तो उस दौरान मैं क्या करूं सर? तो ठंडा पसीना जो होता है ये बहुत रेयर कंडीशंस में किसी को होता है और अक्सर उनको होता है जो अधिक पान का सेवन करते हैं, तंबाकू या फिर पान का सेवन जो ज़्यादा करते हैं, तो उनमें ये कैटेगरी देखी जाती है कि उनको ये प्रॉब्लम होती है। तो वेरेटम एल्ब थर्टी पावर में आपको लेनी है पाँच बूंद सुबह शाम दो बार या सुबह दोपहर शाम तीन बार, आप इसको वीकली यूज़ करिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न हमारे साथ जुड़ रहा है, सिर्फ काम करते समय ही पसीना आता है लेकिन उसके बाद मुझे कोई पसीना नहीं आता है। काम करने के दौरान बहुत सी ऐसी चीज़ें होती है, जैसे कि काम करने के दौरान कोई बच्चा अगर लिख रहा है, लिखते लिखते उसके हाथ में एकदम पसीना आ जाता है और इसके साथ साथ उसको दौड़ रहा है तो दौड़ते दौड़ते उसके पैर में मतलब कि उसका स्लीपर निकल जा रहा है पसीने की वजह से। तो ऐसे बहुत सी कंडीशंस होती है कि आपको काम करते समय पसीना आता है। तो सेबिकस थर्टी पावर में आपको लेनी है, बहुत ही बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन homeopath की और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अगला प्रश्न हमारे साथ जुड़ रहा है कि पसीना आने के बाद रोगी जो है वो बहुत राहत महसूस कर रहा है कि पसीना उसको हो जाता है तो उसको लगता है कि अब मेरी सारी थकान मिट गई है। तो भाई इसके लिए मुझे नहीं लगता है कि कोई दवा की ज़रूरत है, लेकिन अगर आपको पसीना होने से आपको ऐसा फील होता है कि आप अपने आप में बहुत अच्छा फील कर रहे हैं तो ये काफ़ी अच्छा मतलब इनिशिएटिव है। लेकिन अगर इसके लिए आप परेशान हैं तो आपको मैं मेडिसिन बता दूं, सोराइनम थर्टी पावर में आपको लेनी है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो आज ही हमारा सेशन रहा कि पसीने का जो एक सीक्वेंस था, जो सभी की अपनी एक क्वेरी थी, इन सभी को हम लोगों ने एक साइड में रख कर और सारी पसीने की एक सीरीज को हमने बनाया है। तो अभी स्वेटिंग के लिए अगर आपको और कोई प्रॉब्लम होती है तो देन आप हमें कमेंट सेक्शन से जाके या फिर हमारे व्हाट्सअप सीरीज से जाके आप हमसे जुड़ सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मिलेंगे अपने नए वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिए दोस्तों, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, homeopathic के प्रति जागरूक होइए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को share करिए और वीडियो को लाइक और वीडियो को डिसलाइक भी करिए, क्योंकि ये आपके आधार हैं और आप जिन्हें अच्छा चाहें बना सकते हैं, जिन्हें पसंद नहीं करते हैं, उनकी बातों को पसंद करते हैं तो उनके लिए एक लाइक, अगर नहीं पसंद करते हैं तो डिसलाइक भी जरूर करिए और subscribe करना ना भूलिए दोस्तों चैनल्स को। मिलेंगे अपने नए वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।